Hello guys, welcome to my channel. My name is Sakshi Chaurasia. तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ option trading की एक स्ट्रैटेजी शेयर करूंगी। वेल, ये जो स्ट्रैटेजी है, इस स्ट्रैटेजी का नाम है straddle strategy. वेल, ये जो straddle है इसका मतलब ही होता है कि दोनों एजेस से अपने आप को प्रोटेक्ट कर लेना। ये जो straddle होता है वो इस टाइप से होता है, मतलब कि इस पॉइंट से हमने अपने आप को प्रोटेक्ट कर लिया और इस पॉइंट से कि इस पॉइंट से ज़्यादा हमें लॉस नहीं होगा। ये जर्नल मतलब होता है straddle strategy का। वेल, जो straddle strategy होती है इस कंडीशन में जो है हमारे जो लॉसेस होते हैं वो लिमिटेड हो जाते हैं। यस, क्योंकि इस कंडीशन में हम हमारे लॉसेस को कम कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पर हमने हमारे लॉसेस को डिफाइन कर लिया है और इस कंडीशन में हमारे जो लॉसेस हैं वो लिमिटेड होंगे और जो हमारे प्रॉफिट हैं वो इस कंडीशन में अनलिमिटेड होंगे। इसलिए straddle की स्ट्रैटेजी काफ़ी प्रॉफिटेबल है और मैक्स ट्रेडर इस स्ट्रैटेजी को यूज़ करते हैं। वेल, ये जो स्ट्रैटेजी है ये जनरली हम तब यूज़ करते हैं तब हम मार्केट में एक बिग मूव के बारे में प्रेडिक्ट करते हैं, आइदर अपसाइड और डाउन साइड। जैसे कि कोई इलेक्शन हो, कोई न्यूज़ आने वाली हो जिसमें आपको लगता है कि जो मार्केट है वो आइदर अपसाइड मूव करेगा या तो डाउन साइड मूव करेगा, तो इस कंडीशन में आप straddle की स्ट्रैटेजी यूज़ कर सकते हैं। हमेशा याद रखिएगा जो मार्केट है वो इस स्ट्रैटेजी के लिए लिटिल बिट वॉलेटाइल होना चाहिए, साइडवेज मार्केट नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर मार्केट साइडवेज होगा और अगर आप long straddle यूज़ कर रहे हैं तो उस कंडीशन में आपको लॉस होगा। क्यों? क्योंकि हमने प्रीमियम पे किया है जिस बेसिस में हमें उसका रिटर्न चाहिए है। इसलिए अगर आप long straddle यूज़ कर रहे हैं तो याद रखिएगा कि उस कंडीशन में आपको ये ध्यान रखना है कि जो मार्केट है वो वॉलेटाइल हो, राइट। आपको ये देखना है कि जो मार्केट में मूवमेंट है वो एक बिग मूवमेंट आने वाली है और उस कंडीशन में ही आपको ट्रेड लेना है। अब अगर मैं बोलूँ कि एग्जैक्टली जो straddle की स्ट्रैटेजी होती है उस स्ट्रैटेजी में हम करते क्या हैं, राइट। तो इस कंडीशन में ये जो straddle की स्ट्रैटेजी होती है इसमें हम बाय और सेल, मतलब कि कॉल और पुट को बाय करते हैं। यस, मतलब कि हम सेम स्ट्राइक प्राइस के सीई को बाय करेंगे और उसी स्ट्राइक प्राइस के पीई को भी हम बाय करेंगे। मीन्स अगर मार्केट में बिग साइड मूव हुआ तो हमें इसमें प्रॉफिट होगा और अगर मार्केट आइदर डाउन साइड जाता है तो भी हमें इसमें प्रॉफिट होगा। मीन्स मार्केट अप जाता है तो भी हमें प्रॉफिट होगा, मार्केट डाउन जाता है तो भी हमें प्रॉफिट होगा। इसमें हम हमारे लॉसेस को डिफाइन कर लेते हैं, कम कर लेते हैं और हमारा प्रॉफिट इसमें अनलिमिटेड होता है, राइट। हमेशा याद रखिएगा कि हम जिस भी कॉल और पुट की बाय कर रहे हैं वो सेम स्ट्राइक प्राइस का होना चाहिए और सेम ऑप्शन होना चाहिए। मीन्स अगर बैंकनिफ्टी है तो बैंकनिफ्टी और बैंकनिफ्टी हो, निफ्टी हो तो निफ्टी और निफ्टी हो। इसके अलावा अगर हम सीई को बाय कर रहे हैं, जैसे अगर हमने 18,500 को सीई को बाय किया है तो हमें 18,500 के पीई को ही बाय करना है, वो भी उसी टाइम पीरियड में, मतलब कि टाइम में मेजर डिफरेंस नहीं होना चाहिए। जैसे ही हमने सीई बाय करा तुरंत हमें उसमें पीई बाय करना है। तो ये जनरली straddle strategy होती है। मैं आपको लाइव बताती हूँ कि किस तरीके से straddle strategy यूज़ कर सकते हैं।
इसके लिए देखिए मैंने यहाँ पे option strategy builder open कर रखा है। यहाँ पर आपको ये ऑप्शन में जाना है और यहाँ पे स्ट्रैटेजी बिल्डर पे क्लिक करना है। अगर आप ऑप्शन Trader हैं तो Option Strategy बिल्डर आपके लिए काफ़ी सही है, क्योंकि इसमें आपको ऑप्शन के हर डिटेल मिल जाएंगे और आप इजीली बैक टेस्ट भी कर सकते हैं, राइट। जैसे देखिए इस पॉइंट पर ओके, तो देखिए जैसे कि इस टाइम पे मैंने banknifty खोला है और banknifty में मुझे यहाँ पर एक ट्रायंगल पैटर्न दिख रहा है, राइट। ट्रायंगल पैटर्न का मतलब है कि जो मार्केट है वो आइदर अपसाइड भी जा सकता है, मींस मार्केट यहाँ से ब्रेकआउट करके ऊपर जा सकता है और मार्केट यहाँ से ब्रेकआउट करके नीचे जा सकता है। तो इस कंडीशन में मैं यहाँ पे जाऊँगी, यहाँ पे मैंने banknifty को सिलेक्ट कर रखा है, यहाँ पे मैंने ऑप्शन को सिलेक्ट कर रखा है। अगर आप फ्यूचर करें तो आपको इसमें फ्यूचर को सिलेक्ट करना है। उसके साथ साथ आपको इसमें एक्सपायरी पीरियड का ध्यान रखना है। याद रखिएगा कि सेम एक्सपायरी पीरियड होना चाहिए, मीन्स जिस ऑप्शन का आप बाय करना है, सीई परचेस करना है, उसी सेम ऑप्शन में जो एक्सपायरी हो वो सेम हो और उसका हमें पुट भी बाय करना है, ठीक है। उसके अलावा आपको यहाँ पे स्ट्राइक प्राइस चूज़ करनी कि कौन सी स्ट्राइक प्राइस पर आप ट्रेड लेंगे। ओके गाइस, तो देखिए इस पॉइंट पर हम यहाँ पर आ गए। यहाँ पे देखिए आपको ऐड स्ट्रैटेजी का ऑप्शन मिल रहा है। इस पॉइंट पर आपको ये जो straddle की स्ट्रैटेजी है इस पर क्लिक करना है। आप जैसे ही यहाँ क्लिक करेंगे यहाँ पे देखिए स्ट्राइक प्राइस, एक्सपायरी वो सब कुछ मिल जाता है और क्वांटिटी भी मिल जाता है। करंटली मैं आपको आईटीएम के ऑप्शन स्ट्राइक प्राइस पे बता रही हूँ कि किस तरीके से आप एटीएम के ऑप्शन स्ट्राइक प्राइस पर ट्रेड कर सकते हैं। देखिए जैसे करंटली जो मार्केट है वो 40,400 पे चल रहा है, तो इस कंडीशन पे हमारा जो व्यू है वो मार्केट में लिटिल बिट लॉन्ग है, इसलिए हम यहाँ पर बाय कर रहे हैं। जब हम चीज़ को बाय करते हैं तो वो long straddle हो जाता है और जब हम उसी चीज़ को सेल करते हैं तो वो short straddle हो जाता है, राइट। अब देखिए इस पॉइंट पर जब आप नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन चेन भी मिल जाएगी कि किस पॉइंट पर अभी क्या चल रहा है। जैसे देखिए यहाँ पर जो येलोइश है ये हमें शो कर रहा है कि जो मार्केट है वो इस पॉइंट पर है, तो ये यहाँ पर एटीएम है। इसके ऊपर के ट्रेड जो है वो आईटीएम के और नीचे के ट्रेड हैं वो ओटीएम के हैं, राइट। हमने इस टाइम पे आईटीएम का ट्रेड लिया है। तो देखिए इस पॉइंट पर हमारा एक जो कॉल है वो हमने बाय किया है और एक जो हमारा पुट है उसको भी हमने बाय किया है एक एक क्वांटिटी। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो प्रोबेबिलिटी है वो 47% है। मैंने जैसे आपसे कहा था कि इसकी जो प्रोबेबिलिटी है वो काफ़ी हाई है। इसमें देखिए इसमें जो आपका प्रॉफिट है वो अनडिफाइंड है, मीन्स अनलिमिटेड है, आपको कितना भी प्रॉफिट हो सकता है। लेकिन जो आपके लॉसेज हैं वो सिर्फ 18,500 होगा, इससे ज़्यादा आपको लॉस नहीं होगा। आपका जो ब्रेक इवन पॉइंट है वो है 41,141 पर। इस पॉइंट पर ना ही आपको प्रॉफिट होगा ना ही आपको लॉस होगा। इसमें देखिए आपका एस्टिमेटेड मार्जिन या प्रीमियम जो है वो 18,525 लगेगा, मीन्स इस पॉइंट पर आप इतने पैसे से trading कर सकते हैं, राइट।
देखिए जैसे कि इस पॉइंट पे ये जो आप रेड साइन देख रहे हैं ये आपका मैक्स टू मैक्स लॉस है और अगर इस पॉइंट से ऊपर जाता है तो यहाँ पर आपको प्रॉफिट ही प्रॉफिट होने की सिचुएशन है। तो आप समझ रहे हैं कि एग्जैक्टली ये जो straddle strategy है वो किस तरीके से यूज़ होती है। मैं आपको एक बार फिर से क्लियर कर दूँ कि जो straddle strategy होती है उस कंडीशन में हम एक ही स्ट्राइक प्राइस के कॉल को भी बाय करते हैं और पुट को भी बाय करते हैं। बाय और सेल नहीं करते हैं, उसमें हम स्ट्रैंगल की स्ट्रैटेजी में करते हैं। अगर आपको स्ट्रैंगल पर स्ट्रैटेजी चाहिए तो नीचे मुझे कमेंट सेक्शन में स्ट्रैंगल लिखिए, मैं नेक्स्ट वीडियो पक्का उस पर बनाऊंगी। ओके, तो देखिए हमें सेम ही स्ट्राइक प्राइस के कॉल को भी बाय करना होता है और पुट को भी बाय करना होता है। इस कंडीशन में अगर मार्केट अपसाइड जाएगा तो भी हमें प्रॉफिट होगा और अगर मार्केट डाउन भी जाता है तो उसमें भी हमें प्रॉफिट होगा। और देखिए यहाँ पर जो हमारा लॉस है वो काफ़ी कम होगा और जो हमारा प्रॉफिट है वो काफ़ी हाई होगा। इसलिए स्ट्रैटेजी हमेशा वर्क करती है। इवन मैं खुद इस स्ट्रैटेजी को यूज़ करती हूँ। जब भी आपको लगे कि जो मार्केट है उसमें एक बिग मूव हो सकता है, उस कंडीशन में आप इस स्ट्रैटेजी को यूज़ कर सकते हैं और ये स्ट्रैटेजी आपको मैक्स टू मैक्स प्रॉफिट देगी। पर हमेशा याद रखिएगा जब भी आप जो कॉल है उसको बाय करेंगे और पुट को बाय करेंगे तो उसमें जो टाइम लिमिट है उसको ज़्यादा मत होने दीजिए, कम टाइम में ही उसको बाय कर लीजिए, तभी ये स्ट्रैटेजी वर्क करेगी। अदरवाइज़ अगर आपने इसमें ज़्यादा टाइम पीरियड दे दिया तो ये जो स्ट्रैटेजी है ये वर्क नहीं करेगी। इस स्ट्रैटेजी की प्रोबेबिलिटी काफ़ी हाई है, तो इस स्ट्रैटेजी में आपके मैक्स टू मैक्स प्रॉफिट होने के चांसेस हैं। बट हमेशा एक बात याद रखिएगा कि कोई भी स्ट्रैटेजी हंड्रेड परसेंट नहीं होती है, हर इस स्ट्रैटेजी के कुछ ड्रॉबैक्स होते हैं। इसीलिए आप इसे आप सबसे पहले कोई भी स्ट्रैटेजी हो उसको बैक टेस्ट कीजिए, देखिए कि उस स्ट्रैटेजी के क्या फॉल्ट्स हैं, उसके बाद ही उसे लाइव मार्केट में ट्रेड कीजिए। इस स्ट्रैटेजी में भी आपके लॉसेस होंगे, लेकिन इंपॉर्टेंट ये है कि आप उन लॉसेस को कंट्रोल करें, प्रॉफिट बड़े करें, लॉसेस कम करें, ताकि कि आप एट the end एक प्रॉफिटेबल Trader बन सकें। तो I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। अगर इस स्ट्रैटेजी में आपको कोई भी कंफ्यूजन है तो वो आप नीचे मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं डेफिनेटली आपके डाउट सॉल्व करूंगी। एंड येस गाइस, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई और इस वीडियो से आपने कुछ भी सीखा हो तो please subscribe to my channel and also click the bell icon, ताकि कि जो मेरी नेक्स्ट वीडियो है वो आप तुरंत देख सकें। And also watch the other video. So thank you so much and मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।